नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और trickशाला में आप सभी का स्वागत है। आज दोस्तों क्लॉक घड़ी, जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट सब जानते हो, चाहे वो रेलवे हो, group d हो, एनटीपीसी, एसएससी या फिर सीजीएल, सीएचएसएल, जितने एग्जाम होते हैं, पुलिस का हो, दरोगा का हो, कोई भी एग्जाम हो, बैंक का हो, सबके लिए क्लॉक इंपॉर्टेंट होता है, सब में पूछे जाते हैं, इसलिए ध्यान से इसको देखना है, समझना है। इस क्लास को देखने के बाद आपको कोई क्लास देखने की जरूरत नहीं है, full concept भी बताऊंगा प्लस क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा मैं। देखो इसमें पूछते क्या क्या है, पूछेंगे मुलाकात मतलब घंटे और मिनट की सुई कब मिली, विपरीत कब विपरीत दिशा में होती है, समकोण कब बनाती है, और प्रतिबिंब में दर्पण के सवाल पूछ लेते हैं और डिग्री अंश के सवाल पूछ लेते हैं, है ना। इसके पहले कैलेंडर मैं आपको बता चुका हूं, कैलेंडर का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी देख लेना, full concept के साथ बताया हूं। पहले इसको देखो अच्छे से, ध्यान समझो, भागना मत कोई, नहीं तो फिर सब गड़बड़ हो जाएगा, समझ लो पानी फेर दोगे अपने ही कैरियर पे आप लोग। देखो सबसे पहले मुलाकात और विपरीत की बात करते हैं दोस्तों। मुलाकात की बात करें अगर, तो सबसे पहले तो जब बारह बजता है तो सुई दोनों बारह पे ही रहता है, ये तो सबको जानते हो, है ना। तो एक मुलाकात वही हो जाती है। दूसरी मुलाकात एक बजे के आसपास होती है। जब एक बजता है, एक बज के पांच मिनट क्या छह मिनट मतलब, तो होता क्या है कि एक जब बजता है तो भाई पांच मिनट एक्स्ट्रा हो जाता है, तब जाके मुलाकात होती है। इसी तरह से दो बजे दस मिनट एक्स्ट्रा हो जाता है, तीन बजे पंद्रह मिनट, आते आते छः जब बजता है दोस्तों तो आधे घंटे एक्स्ट्रा हो जाता है ना, साढ़े छः। तो साढ़े छः यहाँ पे होती मुलाकात आके फिर, है ना, यहाँ पे होगी मुलाकात। तो इस वजह से बढ़ते बढ़ते जब बारह बजे फिर से दोबारा पहुंचता है तो मात्र ग्यारह बार ही मुलाकात हो पाती है। जैसे बारह घंटे होते हैं लेकिन बारह घंटे में ग्यारह बार ही मुलाकात हो पाती है। कितने? बारह घंटे में ग्यारह मुलाकात। वही बात अगर चौबीस घंटे की करें तो चौबीस घंटे में बाईस बार मुलाकात हो पाती है, है ना। सेम वैसे विपरीत भी वैसे ही होगा, विपरीत ग्यारह बारह घंटे में और बाईस बार चौबीस घंटे में विपरीत दिशा में दोनों सुइयां घड़ी की घंटे और मिनट की होती हैं। ये कंफर्म हो गया आपको। दूसरी चीज नब्बे डिग्री होता क्या है, नब्बे डिग्री वाले मामले में ये दो बार बन जाता है उतनी देर में। दो बार कैसे भाई? जैसे मान लो तीन बजे, तीन बजे की बात कर रहा है, तीन बजे नब्बे डिग्री होता है, आप बोलोगे बिल्कुल होता है, तो एक घंटे में दो बार हो जाता है। साढ़े तीन बजे भी नब्बे डिग्री होता है, आप बोलोगे बिल्कुल होता है, है कि नहीं? तो घंट जो नब्बे डिग्री समकोण जो बनाता है, समकोण की बात करें अगर, तो लिख देता हूं यह नीचे, समकोण जो होता है वो होता क्या है कि वो बाईस बार बारह घंटे में, बारह घंटे में बाईस बार और चौवालीस बार चौबीस घंटे में मुलाकात, मतलब नब्बे डिग्री बन जाता है। समकोण त्रिभुज मतलब समकोण मतलब नब्बे डिग्री, समझ लो नब्बे डिग्री का, जैसे ये है, ये समकोण उसको बोलते हैं जब नब्बे डिग्री का होता है। तो ये जाना आपने। एक चीज और जानना है कि भाई कितने घंटे में एक मुलाकात होती है, ये भी सवाल बहुत पूछते हैं, कितने घंटे में एक मुलाकात होती है। तो बारह, देखो बारह घंटे में ग्यारह बार, ना। तो एक मुलाकात होने में बारह बटे, यहां लिख देता हूं, बारह बटे ग्यारह घंटा लग जाता है एक मुलाकात करने में। ये बात नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट बात पे, बारह बटे ग्यारह घंटे में एक मुलाकात होती है। विपरीत भी इतनी देर में होगी, लेकिन समकोण जो बनाएगा वो इतनी देर में बारह बटे ग्यारह घंटे में दो बार बनेगा। इतनी सा आपने जाना, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बताया। अब आते हैं कोण की तरफ। कुल टोटल जो कोण होता है पूरा का पूरा, पूरा का पूरा भाई 360 डिग्री होता है, ये सब जानते हो। तो पूरा कितना होगा? 360 डिग्री का होगा। घंटे की सुई एक घंटे में कितना कितना कोण बनेगा प्लस एक मिनट में क्या बनेगा, ये सब आपको जानना जरूरी है। मुख्य बातें आपको बता देता हूं, उसके बाद सवाल बताऊंगा, आप बहुत आसानी से आप सब कर लोगे। मिनट की सुई अगर बात करोगे एक घंटे में तो पूरा का पूरा 360 डिग्री चलता है। ये बताओ भाई, मिनट की सुई यहां से चलेगा, एक घंटे पूरा कर लेता ना ऐसे एक घंटे में। सेकंड की सुई क्या होती है, ये तो एक मिनट में ही, सेकंड की सुई तो एक मिनट में ही 360 डिग्री चल लेता है। घंटे की इसको छोड़ो, घंटे में क्या होगा, 360 गुणे साठ करना पड़ेगा, मतलब बार बार चलता रहेगा। ये तो एक मिनट में ही 360 डिग्री पूरा कर लेता है। मिनट की सुई एक घंटे में 360 डिग्री अगर चलेगा तो एक मिनट में कितना चलेगा? तो आप कहोगे कि भाई एक मिनट में 60 सेकंड होता है, है ना, एक मिनट में 60 सेकंड होता है। और जैसे ये एक घंटे में 360 डिग्री चला तो एक मिनट में 360 बटे साठ कर दो, क्योंकि एक घंटे में भी 60 मिनट होता है, है ना, कट जाएगा, छः छंग छत्तीस, छः डिग्री आ गया। मतलब कि जो मिनट की सुई है ये 6 डिग्री चलेगा एक मिनट में, है ना, कंफर्म है ना भाई, एक घंटे में 360 डिग्री, एक मिनट 6 डिग्री। तो ये जो इलाका यहां से लेके यहां तक ये मात्र 6 डिग्री का होता है बस। कितना? 6 डिग्री। और ये टोटल यहां से लेके यहां तक ये होता है 30 डिग्री। भाई छः पंचे तीस, पाँच मिनट होता है ना, एक यहां से लेके यहां तक 5 मिनट, मतलब पाँच छः पंचे तीस डिग्री। तो घंटे की सुई एक घंटे में 30 डिग्री चलता है। तो भाई एक मिनट में कितना चलेगा? एक घंटे में 30 डिग्री चल रहा है ना, तो एक मिनट में कहोगे आप 30 में साठ, 60 से भाग दे दो, यही तो हुआ ना, तो एक बटे दो आ जाएगा। मतलब कि जो घंटे की सुई होता है एक मिनट में एक बटे दो डिग्री चलता है। इतना कंफर्म हो गया ना, मतलब कि घंटे की सुई एक मिनट में आधा अंश और एक घंटे में 30 डिग्री। मिनट की सुई एक घंटे में 360 पूरा घूम जाता है और एक मिनट में 6 डिग्री चलता है। ये कंफर्म हो गया ना आप सभी को। तो अब चले सवालों की तरफ। उम्मीद है कि इतना आपने समझ गए होंगे। अब आगे मैं सवाल जब बताऊंगा ना बहुत आसानी से आपको समझ में आएगा सब कुछ, ठीक है। चलो देखो ये सवाल, 1 और 2 बजे के बीच दो सुइयां कब मिलेंगी? दोनों सुइयां मतलब कब मिलेंगी, 1 और 2 बजे के बीच। हमको बताओ, इसे बना देता हूं मैं, ठीक है। देखो अब इसमें क्या समझा आपने, एक और दो बजे के बीच, ऐसे घड़ी तो ऐसे होता है ना, एक बजे यहाँ बजता है, दो यहाँ होता है। अब बताओ हमको एक और दो बजे के बीच कब मुलाकात होगी? तो एक बजे के बीच घड़ी की घंटे की सुई एक पे ही होगी और मिनट की सुई भी लगभग इसी पे होगी, तभी तो मुलाकात होगी। बोलो ये है मान लो नीचे वाली, ये ऊपर वाली, तो एक बज के पाँच मिनट से थोड़ा सा आगे, ये समझ। जब ऐसा सवाल पूछे दोस्तों आपसे तो आपको क्या करना है पता है, पहली बात तो लिख दो एक, एक लिख दिया, उसके बाद एक और दो के बीच पूछ रहा है तो पांच मिनट तो हो ही गया होगा, लिख दो पांच गुणे बारह बटे ग्यारह। भी मैंने बारह बटे ग्यारह कॉन्सेप्ट आपको बताया था ना, बारह बटे ग्यारह घंटे में होती है मुलाकात। बस अब बारह पंचे साठ ये हो जाएगा क्या, मतलब इसको सॉल्व करो पहले, साठ बटे ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह पचे पचपन बचेगा पाँच, बस पाँच बटे ग्यारह, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह, तो ये उत्तर हो जाएगा। एक बज के पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट पे मुलाकात होगी। बहुत जल्दी होगी नहीं, हलवा एकदम। देखो आप ये सब सवाल पूछे गए सवाल हैं, बड़े बड़े एग्जाम के सवाल बता रहा हूं मैं, देखो झटके में कैसे कैसे सॉल्व होता है, अभी देखते चलो। इसको देखो, तीन और चार बजे के बीच दोनों सुइयां कब मिलेंगी? अभी मैंने पहले एक बनाता हूं, एक समझाने के लिए बना दे रहा हूं आपको। तीन और चार बजे, तीन यहाँ होता है, चार यहाँ होता है, बारह यहाँ, ऐसे ऐसे, ऐसे होता है ना। अब तीन बजे, तीन और चार बजे के बीच तो घंटे की सुई यहाँ होनी चाहिए तीन बजे मान लो, और मिनट की भी यही होनी चाहिए, तो तीन बज के पंद्रह मिनट के आसपास मिलेंगी ना। आप बोलो तीन बज के पंद्रह मिनट के आसपास थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा ना भाई, पंद्रह मिनट जब ये आएगा यहाँ से तो एक घंटा की सुई थोड़ा सा नीचे हो जाती है ना, इस वजह से। तो तीन बज के तीन बज के पंद्रह मिनट के आसपास मुलाकात, तो गुणे बारह बटे ग्यारह कर दो बस। अब देखो बस इसी को सॉल्व कर लो, तीन बज के कितना आएगा अभी आ जाएगा, तो बारह गुणे पंद्रह कितना होता है, ये हो जाएगा बारह पंचे साठ, बारह इक्कम बारह छः अठारह, मतलब एक सौ अस्सी बटे ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह इक्कम ग्यारह बचेगा सात, सत्तर, ग्यारह छक्के छाछठ, सोलह सही चार बटे ग्यारह, कहीं है सोलह सही चार बटे ग्यारह, तीन बज के सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर इन दोनों की मुलाकात हो जाएगी। बोलो समझ में आ रहा है ना एकदम। अब इसको देखो, चार और पांच बजे के बीच घंटे और मिनट की सुइयां विपरीत दिशा में कब होंगी? ये विपरीत दिशा देखो अभी समझाता हूं फटाक से। ये देखो घड़ी है, घड़ी है, थोड़ा छोटा कर दूं, घड़ी है। उसके बाद दोस्तों तीन बजे यहाँ है, क्या पूछा, चार बजे, सॉरी, चलो ठीक है बना देता हूं फटाक से। देखो ये है चार और ये है पांच, कह रहा है कि चार और पांच बजे के बीच विपरीत कब होंगी ना, तो विपरीत होने के लिए क्या होना पड़ेगा कि घंटे की सुई तो यहां होगी चार बजे के आसपास और मिनट की सुई यहां होनी चाहिए। चार की विपरीत क्या है, चार की विपरीत ये है, नौ के बाद दस, मतलब इसलिए मैंने यहाँ इस थोड़ा सा अंदर कर दिया, दस के अंदर ये दस है और ये चार है, ये पाँच है, इसलिए थोड़ा सा उधर घुमा दिया, क्योंकि भाई वही मुलाकात, वही विपरीत होंगे। इतनी देर सुई जाएगी तो घंटा भी तो नीचे आ जाएगा ना, जो भी हो। तो दस दस पे होगा ना, तो क्या लिखना है हमको, चार बज के दस पचे पचास, पचास मिनट, पचास गुणे बारह बटे ग्यारह, बारह पंचे साठ, छः सौ हो जाएंगे, छः सौ बटे ग्यारह सॉल्व कर लो, ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा, बचेगा पाँच, पचास, ग्यारह चौके चौवालीस हो जाएगा, फिर बचेंगे छः बटे ग्यारह, चौवन सही छः बटे ग्यारह कहाँ है, चौवन सही छः बटे ग्यारह, ये देखो, बस आपका आंसर हो गया। बात समझे कि नहीं समझे? आगे देखो, ये सब सवाल पूछे गए क्वेश्चन है, ये मत सोचना कि सब दमदार क्वेश्चन है। पाँच और छः बजे के बीच दोनों सुइयां विपरीत कब होंगी? फिर से देखो, एक घड़ी बना देता हूं आप फटाक से। पाँच बजे, पाँच और छः बजे कह रहा है ना, चलो ये है चार, ये है पाँच, ये है दस ग्यारह हो गया। देखो पाँच और छः बजे के बीच, तो पाँच मान लो ये और ये, बताओ यहीं पे होगी ना, मतलब पाँच बज के पचपन मिनट के आसपास, समझ में आ रहा है ना बात, पाँच बज के पचपन के आसपास लिख दो पाँच, यहाँ पचपन गुणे बारह बटे ग्यारह। अब देखो ग्यारह पचे कट गया, बारह पंचे साठ, मतलब पाँच बज के साठ मिनट। तो भाई पाँच बज के साठ मिनट कुछ होता है? नहीं होता, छः बज जाएगा सीधा। मतलब कि पाँच और छह बजे के विपरीत, विपरीत ही पूछा, हाँ विपरीत दिशा में तभी होंगी जब छह बज जाएगा जाते जाते। समझ में आया बात की नहीं? एकदम भाई ऐसे करिए आपने, छह बज गया, मैंने आपको बताया भी कि जाते जाते वो आके फिर से अपने फाइनल स्टेज पे पहुंच जाता है, तो छह बज जाएगा मुलाकात, मतलब विपरीत होते होते। अब अगला देखते हैं, दो और तीन बजे के बीच दोनों सुइयां 90 डिग्री का कोण कब बनाएंगी? ध्यान से सुनो, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। देखो ये क्या करना है, ये क्या करना है दोस्तों, देखो यहां अब पूछा क्या है, दो और तीन बजे के बीच, चलो कोई बात नहीं, ये एक है ये दो है, है ना, दो और तीन बजे के बीच ये जो घंटे की सुई है दो पे रहेगी, ये दो पे रहेगी, 90 डिग्री 15 मिनट के बीच बनता है, 15 मिनट, जानते हो ना ये बात। तो एक दो तीन यहां होना चाहिए, किस पे, ये है तीन, ये है चार, ये है पांच, पांच पे होना चाहिए दोस्तों। दो बज के पच्चीस मिनट के आसपास 90 डिग्री बनेगा, दो बज के पच्चीस मिनट के आसपास। अब देखो दो बज के पच्चीस गुणे बारह बटे ग्यारह, अब अब इसमें गुणा करो, पच्चीस गुणे बारह कितना हो जाएगा, पच्चीस चौका सौ, तीन सौ हो जाएगा ना, पच्चीस दूना हाँ तीन सौ हो जाएगा। तो तीन सौ बटे ग्यारह जब करोगे, ग्यारह दूना बाईस, आठ बचेगा, ग्यारह सते सतहत्तर, तीन बचेगा, तीन बटे ग्यारह, सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह। एक बात और बता दूं आपको, 90 डिग्री दो बार होता है, 90 डिग्री दो बार होता है, यहां भी होगा, लेकिन इसमें एक ही दिया है, उत्तर में भी तो एक ही दिया है ना, तो हम एक ही पे मार देंगे, क्या टेंशन अपने को, बोलो बात सही है कि नहीं। इधर भी बन जाता है ना 90 डिग्री दोस्तों, ये तो आप समझते हो सब लोग। चलो अब अगला देखते हैं। तीन और चार बजे के बीच 90 अंश का कोण कब बनेगी। अब देखो इसमें भी वही खेल है, तीन और चार बजे के बीच, तीन और तीन ही बजे बन जाएगी क्या? इसमें दो उत्तर हो सकता है ना, दोनों दिया है, अभी सॉल्व करना पड़ेगा। देखो एक तो तीन बजे हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा? आप बोलोगे बिल्कुल हो जाएगा, बताओ कोई डाउट? तीन बजे होगा कि नहीं होगा? एक हो गया तीन ही बजे, तो ये देखो तीन दिया है, हो सकता है ये भी हो सकता है उत्तर। तो एक होगा साढ़े तीन के आसपास, लेकिन साढ़े तीन के आसपास ये घंटे की सुई थोड़ा खिसक जाएगी ना आधे घंटे, इस वजह से हमको तीन बज के तीस गुणे बारह बटे ग्यारह लिखना ही पड़ेगा। अब इसको क्या करेंगे, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ हो जाएगा दोस्तों बटे ग्यारह, ग्यारह तीन तैंतीस बचेगा तीस, ग्यारह दूना बाईस, आठ बटे ग्यारह, बत्तीस सही आठ बटे ग्यारह है, तो ये दोनों, मतलब ये दोनों उत्तर आपका हो जाएगा। मतलब यहां भी होगी मुलाकात, वहां भी होगी, दोनों कैसे निकालते हैं दोनों मैंने आपको बता दिया। बोलो समझ में आया एकदम? अब आगे बढ़ जाते हैं। साढ़े नौ बजे का समय दर्पण में क्या दर्शाता है? देखो जब सिर्फ दर्प, दर्पण भी दो प्रकार का हो सकता है दोस्तों। कैसे? दर्पण भी दो प्रकार का हो सकता है, एक क्षैतिज दर्पण, एक लंबवत दर्पण। दोनों समझते हो ना ये बात? एक क्षैतिज दर्पण, एक लंबवत दर्पण हो सकता है। लंबवत दर्पण में क्या होगा कि बगल में घड़ी हो, मतलब बगल में दर्पण, शीशा, आईना, मिरर जो भी इधर लगा होगा, इधर इधर। और क्षैतिज वाले में नीचे लगा देंगे, नीचे वाले में ऐसे पलटता है, नीचे वाला पूछते नहीं, नीचे वाला कब पूछते हैं, पूछेंगे भी तो क्या पूछेंगे, मैं देख रहा था प्रश्न, सॉरी, पूछेंगे भी तो क्या पूछेंगे, जैसे तीन बजा दिए, पूछेंगे क्षैतिज दर्पण में कितना बजेगा, तो जस्ट क्षैतिज दर्पण जो होगा ना, ये ये इसे बना देता हूं मैं, देखो क्षैतिज दर्पण जो होगा इसमें क्या होगा, ये ऐसे हो जाएगा और ये ऐसे, तो साढ़े तीन बज जाएगा। तब भी ये सही नहीं होता, क्यों? क्योंकि साढ़े तीन बजे ये थोड़ा सा यहाँ चलाता है ना, इसलिए क्षैतिज दर्पण सही नहीं माना जाता है। लेकिन पूछ लेते हैं क्वेश्चन, मैं देखा हूं एग्जाम में, तो पूछते क्या है, नौ बजे पूछ लेंगे और ये आ, मतलब तीन बजे पूछ लेंगे, तो इसमें तीन बज रहा है, इसमें साढ़े तीन बज जाएगा, है ना, और इसमें नौ बज रहा है, इसमें साढ़े नौ बज जाएगा। यही खेल है बस, बाकी कुछ नहीं। इसका टेंशन ज़्यादा आपको लेना ही नहीं है। देखो ये वाला लंबवत दर्पण में ज़्यादा सवाल पूछते हैं, लंबवत वाले में कुछ नहीं करना आपको। क्या पूछा इसमें, साढ़े नौ बजे, साढ़े नौ कहाँ हो जाए, साढ़े नौ बजे के लिए घंटे की सुई यहाँ पे नौ पे होगी और ये मिनट की सुई यहाँ पे होगी, है ना। तो एग्जैक्ट आपको बताऊं, बारह में घटा दो बस, जो भी बजे, जैसे पूछा साढ़े नौ बजे दर्पण में कितना बजेगा, तो बारह माइनस साढ़े नौ कर दो बस। बारह माइनस साढ़े नौ कितना होता है भाई, बारह में से नौ घटाओ कितना बचेगा, तो बचेगा बारह में से नौ घटाओगे तो नौ तीन बारह होता है, मान लो ढाई, ढाई बच जाएगा। समझ में आया कि नहीं बात भाई? इसमें ढाई जोड़ोगे जब तीस तीस साठ, मतलब एक जीरो हो जाएगा, मतलब एक मिनट घंटा हो जाएगा, नौ दो ग्यारह एक बारह हो जाएगा, कुल मिला के ढाई बच जाएगा, है ना। तो बारह में हमेशा घटा देना, जो भी पूछे ना बारह में घटा देना, तुरंत बारह में घटाओ तुरंत उत्तर आ जाए, कोई घास पास करना ही नहीं आपको। जैसे इसमें दर्पण में तीन पंद्रह दिखाई देता है तो सही समय क्या है? अब देखो दर्पण में तीन पंद्रह तो बारह में घटा दो, बारह माइनस तीन पंद्रह, जब तीन घटाओगे पहले बारह में तो कितना हो जाएगा, तीन घटाओगे तो ये हो जाएगा नौ तीन बारह, नौ बच जाएगा, नौ में पंद्रह घटाओगे तो आठ पैंतालीस, आठ पैंतालीस ये है। समझ में आया कि नहीं बात भाई? तीन घटाओगे नौ बज जाएगा, पंद्रह और आठ पैंतालीस, आठ पैंतालीस बजे हो जाएगा। एक सप्ताह में घंटे और मिनट की सुई कितनी बार समकोण बनाएगी? हाँ अभी स्टार्टिंग मैंने आपको ये क्वेश्चन पूछा गया, सब जितना लिया हूं मैं, अभी स्टार्टिंग मैंने क्या बताया कि जो समकोण वाली बात दो बार बनती है, एक बार इधर एक बार इधर, जैसे घड़ी है दो बार बनेगी ना, तो अब इसके में क्या करते हैं, एक घंटे में दो बार, लेकिन बारह घंटे में क्या मैंने बताया था आपको, बाईस बार। समकोण वाला बाईस बार, दो बार हो जाता ना घंटे में, इसलिए बारह घंटे में बाईस बार, तो बारह घंटे बाईस बार तो चौबीस घंटे में चौवालीस बार। पूछ क्या रहा है, एक सप्ताह में सात सौ गुणा को चौवन, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस दो तीस, तीन सौ आठ दिया, ये दिया है, तीन सौ आठ बार मुलाकात होगी। समझ में आया कि नहीं बात, एकदम इंपॉर्टेंट है। पांच बज के पैंतीस मिनट पे दोनों सुइयां कितने अंश का कोण बनाएंगी, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखो आपको समझा देता हूं, ये भी थोड़ा सा, ये भी पूछ प्रश्न बराबर पूछते हैं। कितना बोझा, पांच बज के ऐसे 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 सब बना देता हूं ताकि कोई दिक्कत आपको समझने में ना हो। पांच बज के पैंतीस मिनट पे, तो भाई ये तो पांच बजे होगी, इसे समझा रहा हूं, ध्यान समझना, और ये पैंतीस पे पहुंच जाएगी। जब पांच पैंतीस बजेगा तो ये जो मिनट की सुई है तो पक्का पैंतीस पर ही होगा, पक्का का पक्का, मतलब यही होगा, इतना कंफर्म आपको। और ये हर खान ये तीस डिग्री का होता है, यहां से ले गए वही मैंने बताया था, और एक मिनट छह डिग्री का होता है। एक बात बताओ, पैंतीस तो होगा, लेकिन ये घंटे की सुई जो पांच पे मैंने निशाना लगाया हूं, ये पांच है ये छह है, तो ये भाई पैंतीस मिनट खिसक जाएगा। खिसके नहीं खिसकेगा भाई, पैंतीस मिनट मतलब यहां पहुंच जाएगा, लगभग लगभग यहां पहुंच जाएगा। तो पैंतीस मिनट खिसकेगा मतलब पैंतीस मिनट में कितनी डिग्री खिसकेगा, एक मिनट में कितनी डिग्री चलता है घंटे की सुई, क्योंकि घंटे की सुई है ना ये, तो घंटे की सुई अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया दोस्तों कि घंटे की सुई एक मिनट में एक बटे दो डिग्री मतलब आधे डिग्री चलती है। तो पैंतीस का आधा कितना होगा, पैंतीस का दो तो भाग दे दो, पैंतीस का आधा कितना हो जाएगा, सत्रह दूना चौंतीस, साढ़े सत्रह हो जाएगा, सत्रह पॉइंट फाइव, साढ़े सत्रह डिग्री ये चल के इधर आ जाएगी। अब बताओ हमको, ये तीस, ये तीस, दोनों तीस तीस से साठ हो जाएगा, तो साठ डिग्री में साढ़े सत्रह घटा दो, जो आएगा उत्तर हो जाएगा। पहले अठारह घटाओ, अठारह घटाओगे तो ये बन जाएगा फोर्टी टू, तो फोर्टी टू पॉइंट फाइव ये लिखा है, फोर्टी टू पॉइंट फाइव डिग्री ये बढ़ेगा। समझ गए बात, ध्यान समझना ये बात, जितने जितना खिसका हो ना उतना घंटे वाली घटा देना वहां से। भाई यहां से लेके यहां तक साठ डिग्री, तीस तीस साठ होगा, टोटल साठ होगा, लेकिन ये खिसक के यहां जाएगा तो पैंतीस मिनट तक खिसकेगा, एक मिनट में आधा डिग्री खिसकता है, तो बना दोगे आप। अगला देख लेते हैं, तीन पच्चीस बजे दोनों सुइयां की कोण कितना बनेगा ये भी आपको समझा देता हूं। देखो न्यून कोण क्यों पूछ रहा है ना, क्योंकि अंदर वाला पूछता है दोस्तों। देखो न्यून कोण अंदर वाला पूछ रहा है, बाहर वाला नहीं पूछना। बाहर भी एक कोण होता है, जैसे बाहर भी मान लो कभी पूछ ले आपसे, तो जैसे ये साढ़े बयालीस आया है ना, तीन सौ साठ में साढ़े बयालीस घटा देना बस ना, बाहर वाला भी ज्ञात हो जाएगा। ऐसे न्यून कोण मतलब यही होता है। देखो अब इसका मतलब क्या, तीन पच्चीस पूछ रहा है। देखो ये तो बहुत सरल और सरल है, ये तीन पे होगा, पच्चीस का मतलब क्या होता है, एक दो तीन चार पांच पे होना चाहिए, ये ये पांच पे होगा, ये तो पक्का पांच पे होगा मिनट की सुई है ना, लेकिन ये घंटे की सुई पच्चीस मिनट तक खिसकेगी, टोटल साठ यहां से लेके यहां तक होगा, लेकिन पच्चीस मिनट खिसकेगी मतलब साढ़े बारह डिग्री, पच्चीस का आधा साढ़े बारह होता है, डिग्री खिसक जाएगी, तो घटा दो साठ में साढ़े बारह, पहले तेरह अगर पहले बारह घटाओगे अगर इसमें तो कितना हो जाएगा फोर्टी एट, फोर्टी एट में फाइव साढ़े सैंतालीस ये दिया है, साढ़े सैंतालीस है ना, झटके में हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब ये वाला देखो, एक घड़ी है, प्रत्येक घंटे पांच मिनट बढ़ जाती, सेकंड की सुई एक मिनट में कितने अंश घूमेगी। देखो इसको क्या है दोस्तों, क्या कह रहा है ये, ध्यान समझना, ये भी ये बहुत एसएससी सीजीएल का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या कह रहा है कि एक घड़ी की प्रत्येक एक घंटे में पांच मिनट बढ़ जाती है, घड़ी तेज चल रही थोड़ी सी, तो हमको बताओ एक घंटे में पांच मिनट बढ़ती है और एक मिनट में पूछ रहा है सेकंड की सुई कितना, सेकंड की सुई भाई एक मिनट में वैसे सामान्यतः तीन सौ साठ डिग्री घूमती है, ये तो सबको मालूम है भाई, सेकंड की सुई एक मिनट में पूरा चक्कर लगा देती है, मतलब तीन सौ साठ डिग्री सामान्यतः घूमती है, ये हम लोग सब जानते हैं। लेकिन ये एक घंटे की बात कर रहा है, प्रत्येक घंटे पांच मिनट बढ़ रहा है, तो एक घंटे में तो साठ बार घूमती है ना ये सेकंड की सुई, एक घंटे में साठ बार घूमती है। आप बोलोगे बिल्कुल साठ बार घूमती है, तो साठ बार घूमने के बाद तब पांच मिनट बढ़ता है, तो पांच मिनट में कितने सेकंड होते हैं, छह पंचे तीस, तीन सौ, तीन सौ सेकंड होते हैं। तो जब भाग दे दोगे तो पर, क्योंकि भाई एक मिनट का पूछ रहा है ना, तो इसमें तो एक तीन सौ सेकंड जो बढ़ा है प्रत्येक घंटे में पाँच मिनट, मतलब तीन सौ सेकंड बढ़ जा रहा है। जो अगर मिनट में पूछ रहा है तो मिनट की बात करोगे तो कितना सेकंड बढ़ेगा? आप बोलोगे भाई छः पंचे तीस, पाँच सेकंड। अब हमारे समझ में हमारे लोग को ये आया कि एक मिनट, एक जो एक घंटे में पांच मिनट बढ़ता है, छोड़ो, एक मिनट में पांच सेकंड बढ़ रहा है, हमारे समझ में आ गया है ना, पक्का कि नहीं? एक मिनट में मात्र पांच सेकंड। तो हमको बताओ जो इसे पांच सेकंड चलता है तो यहाँ से यहाँ तक कितनी डिग्री होती है? अभी मैंने बताया था तीस डिग्री, तो तीन सौ साठ डिग्री तो पूरा घूमेगा ही हो, लेकिन पांच सेकंड बढ़ जाएगा इस वजह से तीस डिग्री प्लस इसमें और जोड़ दो बढ़ जाएगा, तो छः तीन नौ नब्बे, तीन सौ नब्बे डिग्री ये पूरा घूम जाएगा एक ही मिनट में। ये तो समझ में आ गया। अब ये वाला प्रश्न, यदि घंटे की सुई अठारह अंश घूमेगी तो मिनट की सुई कितना अंश घूमेगी? ये आपको होमवर्क लिए दे देता हूं। इतनी देर मैंने इतना मेहनत से बताया तो आप लोग तो ये क्वेश्चन कर ही लोगे, उम्मीद यही है। नहीं कर पाया तो समझ लो बेइज्जती करवाओगे, बस इतना ही समझना, क्योंकि पूरा आपको कॉन्सेप्ट ही, अब तो हर सवाल आप कर लोगे, इसका जितना भी सवाल होते हैं सब कर लोगे, पक्का बता रहा हूं मैं। अगर ध्यान से पढ़े होगे, दोबारा देख लेना चलेगा एक बार मेहनत से, लेकिन आपको बहुत फायदा होगा पूरे लाइफ, अगर पढ़ने वाले स्टूडेंट हो तो। दोस्तों इसका उत्तर जरूर देना कमेंट बॉक्स में। तो बस दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी, उम्मीद यही है। वीडियो को लाइक भी करना और सब्सक्राइब जरूर करना अगर नए हो तो, और घंटी दबाना बिल्कुल मत भूलना, और शेयर भी कर देना। सपोर्ट की ज़रूरत है, जल्दी से जल्दी चैनल को ग्रो करना है आप सबकी मदद से। आप सब मदद करोगे तभी होगी, समझ लेना। अभी करोगे तभी अच्छा रहेगा, बाद में जब धीरे धीरे बढ़ जाएगा तब सब लोग करते करने लगते हैं, सब्सक्राइब भी करेंगे, लोग जुड़ने लगते हैं। अभी जो करेगा वो मेन इंपॉर्टेंट होती है, है कि नहीं? तो बस मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।